News18 India.
कहना चाहता
चलिए अब महाराष्ट्र की तरफ आते हैं। महाराष्ट्र में सीट अलाइनमेंट को लेकर इंडिया गठबंधन में जो हो रहा है वो हो रहा है, लेकिन एनडीए में भी बड़ी खटपट चल रही है। खबर ये आ रही है कि वहां पर भी मामला जम नहीं रहा है अजीत पवार और शिंदे साहब के साथ।
हूं। नहीं, अच्छे जम रहा है और सब बहुत अच्छे तरीके से होगा, सीट शेयरिंग भी अच्छी होगी और बहुत अच्छे तरीके से हम चुनाव में जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें कोई दो राय नहीं होता है कि जब अलायंस की बातचीत शुरू होती है, सीट्स की बात शुरू होती है, तो हर एक कोई अपना अपना दावा पेश करता है, बाद में सब लोग मिलकर के तय करते हैं, अच्छा रहेगा।
जी, अब महाराष्ट्र से बिहार की तरफ आ गए हैं। एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं और ये मेरा सवाल नहीं है, ये देश की जनता का सवाल है। नीतीश जी अब तो वापस नहीं जाएंगे?
नहीं, मुझे नहीं लगता, लेकिन एक बात उसमें से समझने की है कि पहले भी मैंडेट 2020 में वो एनडीए को मिला था, वो बीजेपी और नीतीश कुमार को, और नीतीश को हम नेता मान करके ही चले थे।
जी जी।
अब क्या होता है, बीच में कुछ ऐसे कारण हो जाते हैं जिन कारणों से कुछ लोगों ने कुछ तरीके का कारण किया होगा जिसके कारण वो गए वहां, लेकिन उनको ध्यान में आ गया। और हमारा मानना यह है कि नेचुरल अलायंस, मैंने उस दिन भी कहा था कि उनका नेचुरल अलायंस और जिसको हम कहते हैं कि ऑर्गेनिक अलायंस, वह बीजेपी के साथ ही है, वो और किसी के साथ नहीं है। और जब जब वो बीजेपी के साथ आए हैं, बिहार प्रदेश को स्टेबिलिटी मिली है, बिहार प्रदेश को डेवलपमेंट मिला है, बिहार प्रदेश को law and order situation control में आया है। तो ही ऑल्सो अंडरस्टूड, और उन्होंने इस बात को ध्यान में रख करके फिर से आने का हमारे साथ पेशकश की।
अब मैं किस नेता ने बीजेपी के क्या क्या नीतीश जी के बारे में बोला वो नहीं मैं बोलूंगा, लेकिन दरवाजे बंद थे और ये कहा गया था कि अब कभी नहीं खुलेंगे, तो ये खुले कैसे?
और
ये राज तो खोल दीजिए हमारे मन से आज।
<laughs> ऐसा है, फिर क्या कहते हैं कि राजनीति में रणनीति जो होता है वो पर्दे का विषय होता है, समय पर ही खोला जाता है, तो हम समय पर ही राज खोलेंगे।
अच्छा, चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन के और कौन से दल हैं जो आ सकते हैं, नीतीश जी की लाइन पे चल सकते हैं?
ऐसा मैं नहीं कह सकता, ये तो उनको तय करना है। हमारे तरफ से सबके लिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास
तो मतलब कतार में कई और दल हैं, कतार में लाइन में कई और दल हैं।
है। नहीं, ऐसा नहीं है, ये कभी आ जाते हैं तो हो जाएगा, नहीं आएंगे तो नहीं होगा। ऐसा मैं कोई इनको लाइन में लगाना नहीं चाहता और लाइन में दिखने भी नहीं चाहिए, ये अकेले अकेले ही आने चाहिए, कभी भी आने चाहिए।
जी, मेरा अगला सवाल है कि 2024 में आप प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी हैट्रिक लगाने की तैयारी कर रही है। खड़गे जी भी इस मंच पे थे और खड़गे जी ने एक बहुत थोड़े दिनों पहले एक बहुत बड़ा उनका एक स्टेटमेंट था कि अगर 2024 में मोदी दोबारा जीत के आते हैं तो लोकतंत्र समाप्त हो जाएगा, चुनाव खत्म हो जाएंगे।
देखिए, सच्चाई तो ये है कि कांग्रेस पार्टी का इतिहास ये इमरजेंसी भूल गए हैं। 1.5 लाख लोगों को इन्होंने maintenance of internal security act MISA के तहत और defence of Indian rule DIR के तहत इन्होंने 22 महीने जेल में रखा था और इलेक्शन भी गलतफहमी में कराया था, क्योंकि इनको एजेंसीज ने बता दिया कि अब मिसेस गांधी आपकी पॉपुलैरिटी बहुत बन गई है तो आपने इलेक्शन करा दिया, नहीं तो आप इलेक्शन कराते भी नहीं।
जी।
तो जिन पार्टी का ये ट्रैक रिकॉर्ड है उसके अध्यक्ष ये बोले कि चुनाव के बाद ये अंतिम चुनाव होगा, ये हम उन लोगों में से हैं जो इस बात को विश्वास करते हैं कि प्रजातंत्र इस देश में 1947 से पहले था, सबसे पुराना प्रजातंत्र का देश है तो वो भारत है, हम ये मानने वाले लोग हैं। तो इसलिए हम कहां प्रजातंत्र को कभी तकलीफ देने वाले हैं। और चुनाव में लोगों का आशीर्वाद मिल रहा है। खड़गे साहब ने जो ये वक्तव्य दिया, ये एक्चुअली कांग्रेस पार्टी के सोए हुए कार्यकर्ताओं को जगाने के लिए संदेश दिया। वो बेचारे कांग्रेस पार्टी वाले इतने सोए हुए हैं कि उनको जगाने के लिए कि इसके बाद तुमको चुनाव लड़ने का मौका ही नहीं मिलेगा, इसलिए उठो जागो, यही अंतिम मौका है, इसलिए उन्होंने कहा।
अच्छा, ये आप बात क्यों कह रहे हैं कि इसके बाद कांग्रेस पार्टी को चुनाव लड़ने का मौका नहीं मिलेगा? मतलब आपको लगता है कांग्रेस पार्टी 2024 के बाद कुछ हो जाएगा कांग्रेस पार्टी को?
नहीं, ये आप बोल रहे हो, मैं तो ये बोल रहा हूं कि वो अपनी पार्टी को जगा रहे थे, उनको इंथ्यूज करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि ना ताली बज रही थी, ना कोई रिस्पॉन्स आ रहा था, ना जनता से आ रहा था, तो उन्होंने कहा ये अंतिम मौका है, खड़े हो जाओ।
जी,
तो ये वक्तव्य बन गया, क्योंकि राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा तो वो वक्तव्य बन गया। लेकिन हमारे तरफ से ऐसा नहीं है कि कांग्रेस पार्टी का ये अंतिम
लेकिन आप लोगों ने भी परिवारवाद का आरोप लगाना छोड़ा नहीं कांग्रेस पार्टी पर। अब तो राहुल जी भी अध्यक्ष नहीं है, सोनिया जी भी अध्यक्ष नहीं है, प्रियंका जी भी अध्यक्ष नहीं है, अब तो खड़गे जी अध्यक्ष हैं। प्रधानमंत्री ने आज भी परिवारवाद पे बोल दिया कि एक परिवार के लिए सारा काम होता है।
अध्यक्ष तो नहीं, हाँ होता ही है ना, अध्यक्ष तो ये हैं ही, लेकिन ब्रांडिंग किसकी हो रही है?
कैसे?
ये क्या बोलते हैं, रीलॉन्चिंग, ये रीलॉन्चिंग किसकी हो रही है? रीपैकेजिंग किसकी हो रही है? ये किस लिए हो रही है? तो ये तो स्पोक्स पर्सन बन जाते हैं ना, वो तो असल तो लीडरशिप तो उनको इनकी ग्रो करा रहे हैं। खड़गे जी का कोई यात्रा निकलती तो मेरे समझ में आता कि उनकी कोई वो उनके नेतृत्व में चल रहा है, तो उनके नेतृत्व में चल नहीं रहा है। वो तो ईस्ट से नॉर्थ भी, सॉरी साउथ से नॉर्थ भी जाना हो तो एक ही आदमी, ईस्ट से वेस्ट भी जाना हो तो एक ही आदमी। तो ये तो अपने आप में बता देता है कि कौन किसको आगे बढ़ाने का प्रयास हो रहा है।
जी, लेकिन जब राहुल जी मंदिर जाते हैं, अभी वो ज्योतिर्लिंग है झारखंड में, वहां गए बैद्यनाथ धाम, और वहां पर जब वो थे तो वहां पर मोदी मोदी के नारे लगवा दिए गए। अब कांग्रेस कह रही है कि जहां राहुल जी जाते हैं वहां ये लोग भेज देते हैं पीछे पीछे।
देखिए, पहले तो जो आपने मंदिर कहा, ये मंदिर गए तो आपने कभी मेरी न्यूज़ तो नहीं लगाई कि jp nadda मंदिर गया। अभी मैं कल चामुंडा माता होकर के आया, ब्रजेश्वरी माता होकर के आया, आपने न्यूज़ नहीं बनाई। क्यों? क्योंकि वह मेरे जीवन का पार्ट एंड पार्सल है। ये मंदिर तब जाते हैं जब चुनाव की घंटी बजती है, मंदिर की घंटी नहीं, जब चुनाव की घंटी बजती है। जिन लोगों को यह नहीं मालूम कि जनेऊ इधर से पहना जाता है या इधर से पहना जाता है, वो लोग जनेऊ पहन करके बोला मैं भी जनेऊधारी हूं। तो यह राजनीतिक कंपल्शन है कि आज देश का इलेक्टोरेट ये देखना चाहता है कि कौन व्यक्ति अपने धर्म के साथ खड़ा है, इस बात को देखना चाहता है, इसलिए लोग गए। जहां तक आपने दूसरा सवाल किया उनका, वो हाँ, अब वो देखिए, ये देश की आवाज है।
जी, मोदी मोदी के नारे लगे थे वहां पर।
ये तो आप जहां जाओगे, बैजनाथ धाम क्या, आप किसी धाम में जाओगे वहां यही नारे लगेंगे, क्योंकि ये देश की आवाज है, ये देश का नारा है, ये सबका नारा है, इसको हमको समझ लेना चाहिए। और इसमें वास्तविकता से देखिए, आंख बंद कर लेने से दुनिया नहीं रुकती, दुनिया तो चलती है। तो इसलिए वहां भी नारे लगे होंगे, कोई मुझे इसमें आश्चर्य नहीं है।
जी,
और वहां कोई हमने भेज के नारे लगाए होंगे, इसकी कोई जरूरत नहीं है। जो भी हम कहीं जाते हैं, किसी मंदिर से गुजरते हैं, किसी जगह से जाते हैं, कोई कह देता है जय श्री राम। अब हमने तो नहीं कहा कि भाई तू जय श्री राम के नारे लगाओ, लगा देता है बेचारा। तो वो देश की आवाज बन गई है।
आपने
तो उसी तरीके से अब आप और तो और छोड़िए, डायस्पोरा में जो लोग पहले बोलते थे कि I am from India, oh you are from India, which part of the world is it, ये हमको 90s में सुनने को मिलता था, मिलता था कि नहीं मिलता था? आज हम कहते हैं I am from India, oh Modi Modi Modi. तो दुनिया में भी मोदी मोदी हो रहा है, तो यहां होने में कौन सी बड़ी बात है, वो तो होना ही है।
एक।